Hello friends, welcome to Gunjan's Bageecha और मैं हूं गुंजन, आपकी गार्डनर फ्रेंड। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपको आलू ग्रो करना बताऊंगी। तो मैं आज आलूओं को उगाने का ऐसा तरीका बताने जा रही हूँ जो जिसे बच्चे भी उगा सकते हैं। आलू एक रूट वेजिटेबल है, मतलब ये मिट्टी के नीचे जड़ों में ग्रो करते हैं और आलू की तरह ही प्याज और अरबी भी ग्रो करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको सबसे पहले आलू में आँख या आइज़ को रेडी करना पड़ेगा, जिससे कि इसमें नए नए स्प्राउट्स निकल आएँ। तो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल जब इसमें से आलू में आप चार पाँच दिन के लिए इसे छोड़ देंगे तो इसमें थोड़ा गीले कपड़े में रखकर और इसे अंधेरे कमरे में रख दीजिए तो इसमें स्प्राउट्स निकल आएंगे। फिर अगर छोटे आलू हैं तो आप उन्हें डायरेक्ट ही उगा सकते हैं और अगर बड़े आलू हैं तो आप उसके तीन चार टुकड़े कर दीजिए और मेक श्योर कि हर एक आलू में एक आँख ज़रूर हो और फिर उसे दो दिन के लिए फिर उसे रख दीजिए ऐसे ही थोड़ा सूखने के लिए, जिससे उसमें फंगस ना लगे, और उसके बाद उन्हें उगाइए। आपने भी कई बार देखा भी होगा, घर में आलू पड़े पड़े उनमें स्प्राउट्स निकलने लगते हैं, नए पौधे निकलने लगते हैं। तो वो जब निकलने शुरू हो जाएं तो फिर आप क्या कर सकते हैं, इन आलूओं को आप आ, आ, किसी कंटेनर में, जो गहरा कंटेनर हो, आ, जो जिसका साइज़ अराउंड सोलह से अट्ठारह इंच, उससे बड़ा भी हो सकता है, लेकिन बारह बारह इंच से बड़ा हो जिसका साइज़। और इसके लिए मैंने डायरेक्ट ही प्लास्टिक के कट्टे में से बो रही हूँ और प्लास्टिक के कट्टे में मैंने वेल ड्रेन मिट्टी ली है। वेल ड्रेन मिट्टी बनाने के लिए मैंने इसमें फोर्टी परसेंट गार्डन सॉइल और thirty percent vermi compost, thirty percent इसमें रेत लिया है। और इसके लिए उसके बाद इसमें दो मुट्ठी नीम की खली भी मिला दीजिए, जो एंटी फंगल होने का काम करती है, एंटी फंगल होती है। तो हम देखिए ये आलू लगा रहे हैं और आलू लगाने का तरीका ये है कि जहाँ पर स्प्राउट्स निकल रहे हैं वो वो जो आपको पार्ट है वो ऊपर की तरफ रखना है और उसके बाद उसमें अच्छी तरह से पानी दे देना है। और इसमें केमिकल और केमिकल इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड्स का या फिर फर्टिलाइज़र्स का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करें, क्योंकि ये घर में जो हम सब्जियां उगाते हैं वो इसलिए ही उगाते हैं जिससे हमें ऑर्गेनिक सब्ज़ी मिल सके और उसका टेस्ट भी मार्केट वाली सब्जियों से बहुत अच्छा होता है। और जो हम आलू घर पे उगाते हैं, कोई भी वेजिटेबल घर पे उगाते हैं तो उसका जो आपको उसमें जो खुशी मिलती है वो कहीं बाज़ार वाली सब्ज़ी में नहीं मिल सकती। तो और इसे धूप में रखना है, फुल सनलाइट में रखना है। तो फुल सनलाइट में अगर आप नहीं रखेंगे तो आलू नीचे ज़्यादा ग्रो नहीं करेंगे, ज़्यादा बड़े-बड़े नहीं बनेंगे और प्लांट्स ही, पत्तियां ही उसमें निकलती रहेंगी। तो जहाँ पर मैक्सिमम धूप लग सके आलू को ऐसी जगह रखनी है, रखिए। और भुरी भुरी मिट्टी इसलिए अगर ली जाती है क्योंकि अगर आप भुरभुरी मिट्टी नहीं लेंगे तो आलू का साइज़ जो होगा वो ग्रो ज़्यादा बड़ा नहीं हो पाएगा, ग्रो नहीं कर पाएगा। छोटे छोटे आलू बनेंगे और ज़्यादा अमाउंट में भी नहीं बनेंगे, थोड़े से ही आलू बनेंगे। तो क्योंकि उसको ग्रो करने के लिए जगह ही नहीं मिल पाएगी और यही रीज़न ये रहता है कि अगर आप छोटे कंटेनर में भी उगाएँगे तो उसमें आपके छोटे छोटे आलू बनेंगे, बड़े आलू नहीं उग पाएँगे। इसमें वाटरिंग कर दें और वाटरिंग करने के बाद इसे आप कुछ दिन के लिए, पाँच छः दिनों के लिए छोड़ दीजिए और पाँच छः दिनों में इसमें स्प्राउट्स निकल जाएँगे। ये देखिए बीस पच्चीस दिन के बाद की वीडियो है और ये बीस पच्चीस दिन के बाद जो आलू के प्लांट्स इसमें निकल आए हैं वो मैं आपको दिखा रही हूँ। इनको ये देखिए इतने बड़े बड़े ये ग्रो कर गए हैं इसमें। और देखिए मैंने ये इसी तरह के आ, मिट्टी के जो ये प्लास्टिक के वो होते हैं, बोरे होते हैं, उनमें ही लगा दिया था। और ये बकेट है, पेंट की बकेट होती है वो है, और ये भी प्लास्टिक का बोरा है। जब आप फर्स्ट वाटरिंग करें तब तो ठीक से कर दें, लेकिन उसके बाद वाटरिंग देख के देनी है क्योंकि फिर इसमें आलू जो होते हैं नीचे से वो सड़ सकते हैं। इसमें कई बार पेस्ट अटैक भी लग जाता है, जैसे एफिड का अटैक मैंने देखा है, एफिड का और मिली बग्स का अटैक लग जाता है। तो उसके लिए आप इसमें नीम ऑयल का स्प्रे करती रहिए, because ये वेजिटेबल है, खाने के काम आती है। तो इसमें आप केमिकल इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड या फर्टिलाइजर्स का स्प्रे ना करें। इसमें ऑर्गेनिक मैन्योर और ऑर्गेनिक नीम ऑयल का इस्तेमाल करें तो वो ज़्यादा बेटर रहता है। एक मेन बात इसमें ये ध्यान रखें कि इनको कब हार्वेस्ट करना है। इनको हम देखते हैं इसमें बड़ी बड़ी लीव्स आ गई हैं, स्टेम्स हो गई हैं, अच्छा ग्रो कर रहा है, तो कई बार टाइम से पहले ही इसको निकाल लेते हैं। लेकिन इसको निकालने का टाइम तब आता है जब इसकी ये जो लीव्स और स्टेम्स हैं बिल्कुल पीली हो जाएं और सूखने लगें। जब इसकी लीव्स और स्टेम सूखने लगती हैं तभी नीचे आलू मैच्योर होते हैं और मोटे होते हैं। उसके बाद थोड़ा टाइम दें और उसके बाद आलू हार्वेस्ट करें। तो ये सभी कंद वाली सब्जियों में, जैसे आलू में, अरबी में, इन सभी में इन्हीं चीज़ों का, प्याज में इन्हीं चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। इसकी जो एक बार की क्रॉप है वो थ्री मंथ्स में रेडी होती है। थ्री मंथ्स के बाद इसको हार्वेस्ट करने का टाइम आता है। फिर इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, जैसे अब मेरा इतना ये प्लांट बढ़ गया है तो इसमें मिट्टी चढ़ानी पड़ती है। मिट्टी चढ़ाने का मतलब ये है, पहले देखिए मैंने इसमें मिट्टी कम भरी है, आप देख रहे होंगे कि मैंने हाफ, हाफ से भी थोड़ा कम है ये कंटेनर, और इतनी मिट्टी भर के इसमें मैंने आलू इसमें ग्रो कर दिए थे, बो दिए थे। अब जब इतने प्लांट बड़े हो गए हैं, अब मैं इसमें दोबारा जितनी मिट्टी है उसकी आधी मिट्टी और मैं इसमें भर दूँगी, मतलब दो तीन डिब्बे मिट्टी और भर दूँगी मैं इसमें। और ऐसे ही इसमें ये भी देखिए मैंने मिट्टी कम डाली थी, ये देखिए, तो इसमें मिट्टी और चढ़ानी पड़ती है क्योंकि आलू का क्या लॉजिक होता है, वो आलू ज़्यादा गहराई में ग्रो नहीं करते हैं, ये ऊपर ऊपर की जो रूट्स होती हैं उसी में आलू ग्रो करते हैं। तो आप उसके लिए ये करें कि इसमें जब आपके दो दो फीट के हो जाएं आपके ये आलू के प्लांट्स, तो आप इसमें मिट्टी और चढ़ा दें, मिट्टी इसमें भर दें और तो उससे क्या होगा, जो आप मिट्टी और चढ़ाएंगे, जो आप मिट्टी और भरेंगे, उसमें और आलू ग्रो करेंगे। सीजन इसका जनरली अक्टूबर नवंबर का होता है लगाने का, लेकिन अक्टूबर नवंबर में अगर आपने नहीं लगाए हैं तो अभी दिसंबर का स्टार्टिंग चल रहा है, आप इस सीजन में भी लगा सकते हैं। हार्वेस्ट करने के लिए आप इसकी पूरी मिट्टी को जब आपका ये बिल्कुल सूख जाए, और जब ये सूख जाए तो इसमें पानी देना बंद कर देना है, इस बात का ध्यान रखना है, इसमें पानी देना बंद कर देना है। बिकॉज फिर क्या होगा, क्योंकि अंदर, क्योंकि उसमें लीव्स तो रहेंगी नहीं, तो जो स्टेम और लीव्स होती है वही पानी, उनको ही पानी की जरूरत होती है। तो अगर लीव्स और स्टेम नहीं रहेंगी तो फिर क्या होगा, सारा पानी आलू एब्जॉर्ब करेंगे और वो अंदर से सड़ जाएंगे, तो जो आपकी सारी मेहनत है वो खराब हो जाएगी। तो आप उसके लिए ये करें कि जो उसमें पानी देना बंद कर दे जब इसकी लीव सूख जाए तीन महीने के बाद, और उसके बाद कुछ दिन का वेट करें, और वेट करने के बाद इसकी सारी मिट्टी को आप बाहर निकाल लें। इस चीज का भी ध्यान रखना है, जब आपके पत्ते और स्टेम सूख जाते हैं थ्री मंथ्स के बाद, तो इसमें इसमें आलू ज्यादा दिनों तक नहीं रखने हैं, बस दो चार दिन आप और रखें और उसके बाद निकाल लें। अगर आपने ज्यादा दिन इसमें रखे रहने दिया तो क्या होगा, वो आलू अपने ही मॉइस्चर से गलने लगेगा नीचे नीचे, और उसके बाद वो उस जो मॉइस्चर और जो हीट होगी जो वो नीचे नीचे उसे मिट्टी के नीचे मिलेगी, वो उसी से गलने लगेगा और उसके बाद वो खराब हो जाएगा। तो इन चीजों का आप ध्यान रखें, मैंने आपको सारी बातें बता दी हैं डिटेल में, इन बातों का आप ध्यान रखें तो आपके भी आलू बहुत अच्छे घर पे ही उग सकेंगे, आप घर पे भी बहुत अच्छे आलू उगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल का आइकन दबा दीजिएगा। मेरी इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, फिर मिलती हूँ किसी एक नई वीडियो के साथ। Okay bye, happy gardening and take care.